haryana विधानसभा चुनाव के लिए एक तरफ चुनाव प्रचार प्रसार तेज हो गया है, तो वहीं दूसरी ओर congress की सीनियर लीडर और सिरसा से सांसद kumari selja की चुप्पी ने haryana congress की टेंशन बढ़ा दी है। ये रिपोर्ट देखिए।
टिकट बंटवारे के बाद selja साइलेंट, haryana congress की बढ़ी टेंशन। haryana विधानसभा चुनाव में congress टिकट वितरण के बाद भले ही कुछ हद तक बागियों को मनाने में कामयाब हो गई हो, लेकिन सभी प्रत्याशियों के नामांकन दाखिल के बाद से ही congress की वरिष्ठ नेता और सिरसा से सांसद kumari selja ने प्रचार प्रसार से किनारा कर लिया है। टिकट वितरण में अनदेखी, जातिगत टिप्पणी, हुड्डा खेमे से तनातनी। दरअसल बारह सितंबर को नामांकन के आखिरी दिन congress ने उम्मीदवारों की अंतिम सूची जारी की थी, जिसके बाद से ही kumari selja चुप हैं और उन्होंने चुनावी कैंपेन से दूरी बना ली है। kumari selja के समर्थकों को टिकट बंटवारे में तवज्जो न मिलना और लगातार हुड्डा गुट के समर्थकों की ओर से की गई टिप्पणी इसकी बड़ी वजह मानी जा रही है। इसे लेकर congress पर अब चौतरफा अटैक हो रहा है।
एक दलित महिला के साथ इतना अत्याचार करना, ये congress दलित विरोधी है, ये नहीं चाहते। ये तो बापू बेटा को आगे बढ़ाने के अंदर लगे, परिवारवाद झलक रहा है। इनको किसी व्यक्ति से, कोई पदाधिकारी से सरोकार नहीं है। इतनी वरिष्ठ नेत्री है congress की और उसके साथ ये हाल। पहले अशोक तंवर के साथ किया, क्या हालात किए हैं। ये अशोक तंवर इनका प्रदेश का अध्यक्ष था, उसकी गर्दन तोड़ दी, हॉस्पिटल में कोई मिलने के लिए नहीं गया। ये इनकी मंशा दलितों के प्रति जो घृणित व्यवहार इनका है congress का, वो नजर आ रहा है।
इन लोगों से हमारे haryana की दलित की बेटी बर्दाश्त नहीं होती। आदरणीय selja जी के लिए हुड्डा के समर्थकों ने कितना बुरा बोला, बुरा भला बोला, वो सब आप लोगों ने देखा। एक बड़ी दलित नेता है वो, selja जी का हम पूरा आदर सम्मान करते हैं और इस मंच के माध्यम से हम ये पूरे haryana को बता देना चाहते हैं कि आप एक दलित होकर अपना पूरा जीवन congress को समर्पित कर सकते हैं, परंतु तब भी ये congress आपको वो सम्मान नहीं दे सकती।
विधानसभा चुनाव के लिए जब congress ने अपना घोषणा पत्र जारी किया तो congress के विधायक से लेकर कार्यकर्ता तक मौजूद रहे। यहां तक कि congress नेता गीता भुक्कल तो मंच पर मौजूद थी, लेकिन haryana congress की सीनियर लीडर और सिरसा से सांसद kumari selja वहां भी नजर नहीं आई।
विधानसभा चुनाव को लेकर बेशक ही congress कॉन्फिडेंट हो, लेकिन kumari selja की चुप्पी का congress को नुकसान उठाना पड़ सकता है। ऐसा हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि kumari selja अनुसूचित जाति से आती है। haryana में congress का बड़ा दलित चेहरा है kumari selja. haryana में सत्रह रिजर्व सीटें हैं। सिरसा और फतेहाबाद की विधानसभा सीटों पर अच्छा प्रभाव। kumari selja वरिष्ठ नेता होने के साथ ही haryana congress का बड़ा दलित चेहरा है और प्रदेश की नब्बे विधानसभा सीटों में से सत्रह सीटें रिजर्व हैं। इसके अलावा सिरसा और फतेहाबाद की विधानसभा सीटों पर भी शैलजा प्रभाव रखती हैं, यानी कि प्रदेश की कुल इक्कीस सीटों पर शैलजा की चुप्पी का असर पड़ सकता है। नारनौंद में congress प्रत्याशी के नामांकन के दौरान kumari selja पर की गई अभद्र टिप्पणी के बाद दलित समाज आहत है। हालांकि पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र हुड्डा इस घटना के बाद डैमेज कंट्रोल में जुट गए हैं। उन्होंने कहा कि शैलजा पर की गई टिप्पणी मैनिपुलेटेड है, वो हमारी बहन भी है और congress की सम्मानित नेता है।
देखिए, ये जो है शैलजा हमारी बहन है, सम्मानित नेता है। इस किस्म की कोई congress का आदमी ये बात नहीं कह सकता। ये तो मैनिपुलेटेड लगते हैं, क्योंकि बीजेपी का काम ये है कि आपस में धर्म के नाम पे, जात पात के नाम पे बढ़ाने का। ये तो बहुत आसान है आजकल, एक किसी को पकड़ लो आप, हर आदमी के पास कैमरा है और किसी को भी आप मैनिपुलेट कर, कर सकते हो। ये बात जो है congress का, और हमारे साथी कोई ये बात नहीं कह सकता। congress जो है, congress का नारा है, ना जात पे ना पात पे, मोहर लगेगी हाथ पे।
वही साहब ये कहते
वो हमारी सम्मानित नेता है और कोई भी अगर congress का कोई ऐसा व्यक्त करेगा तो congress में कोई स्थान नहीं है उनके लिए। लेकिन ये मैनिपुलेटेड लगता है।
बहरहाल haryana विधानसभा चुनाव की तारीखों के ऐलान के बाद से ही congress में मुख्यमंत्री की कुर्सी को लेकर लड़ाई शुरू हो गई थी। इसकी जीती जागती तस्वीर तब देखने को मिली जब पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र हुड्डा गुट के haryana मांगे हिसाब कैंपेन के बराबर सांसद kumari selja ने congress संदेश यात्रा का ऐलान कर दिया था। लेकिन congress प्रत्याशियों की अंतिम सूची आने के बाद kumari selja चुप हैं और उन्होंने चुनावी कैंपेन से दूरी बना ली है। News desk, Janta T V.